साथियों, इस देश की जो मीडिया है वो एकदम दोगली हो चुकी है। दोगली मैं इसलिए कह रहा हूं कि मुजफ्फरनगर में दलित बेटी के साथ दुष्कर्म होता है, लेकिन टीवी अखबार उसे नहीं दिखाता है। वहीं कोलकाता की मामला को टीवी हाईलाइट कर रहा है, करना भी चाहिए, लेकिन दलित बहन बेटियों के साथ जो हो रहा है उसको भी ये टीवी अखबार दिखाना चाहिए इसको। बड़ी खबर ये है कि फिर से एक बड़ा मामला सामने आया है जो मारवाड़ा जंक्शन थाने का है। इसे आप लोगों को सुनना चाहिए। हर खबर आपको बताएंगे। तेजस्वी यादव पूरा लिस्ट बनाकर भेजे हैं कि कहां कहां किन किन बच्चियों के साथ दुष्कर्म हुआ है। आप कल्पना नहीं कर सकते। इसे लिखना बहुत आसान है, लेकिन क्या इन लोगों दरिंदों पर एफआईआर होगा या नहीं, ये भी हमें जानना चाहिए। सबसे बड़ी खबर ये है कि उनहत्तर हजार शिक्षक वैकेंसी, इस पर स्वामी प्रसाद मौर्य ने क्या लिखा आपको बताएंगे। लेकिन सबसे बड़ी खबर कि कल रामजी गौतम ने लिखा था कि हम पीड़ित परिवार के घर जा रहे हैं। पहले बीएसपी के तमाम कार्यकर्ता पहुंच चुके थे, लेकिन इस बार फिर से रामजी गौतम मुजफ्फरनगर जाने वाले हैं। लेकिन सबसे बड़ी खबर, हरियाणा में एक अक्टूबर को चुनाव होगा। इस पर विशाल बहुजन पत्रकार ने क्या कहा है हमें बारीकी से समझना होगा। हर खबर आपको विस्तार से बताएंगे, एक एक खबर आपको बताएंगे जो बहुजन समाज के लिए, दलित समाज के लिए सुनना सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं और इन तमाम खबरों पर विस्तार से नज़र डालते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं पराग और आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। साथियों, दलितों पर अत्याचार क्यों नहीं रुक रहा है? क्या दलित समाज इस देश का हिस्सा नहीं है? क्या दलितों ने इंडिया और एनडीए को वोट नहीं दिया था? क्या बिना वोट दिए ही इनकी सरकार बन गई थी? आज जिन लोगों ने इन लोगों को वोट दिया था वो भुगत रहे हैं, उनकी कहीं पर भी सुनवाई नहीं हो रही है। पीडीए के नाम पर उनके साथ धोखा हो रहा है और एनडीए के नाम पर उनके साथ जबरन बदसलूकी की जा रही है। मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सत्ता में एनडीए ही है और एनडीए के सरकार में दलितों के साथ यह घटित हालात हो रहे हैं। आप कल्पना नहीं कर सकते इस बात को लेकर के कि दलितों के साथ सबसे ज़्यादा उत्पीड़न हो रहा है। तेजस्वी यादव की लिस्ट मेरे पास है, उन्होंने क्या-क्या लिखा है आपको बताएंगे। लेकिन सबसे बड़ी खबर आप सोचिए कि एससी समाज की बेटियां बहुत असुरक्षित हैं। पाली जिले में तेरह वर्षीय नाबालिग बच्ची के साथ पैंतालीस साल के व्यक्ति ने बार-बार दुष्कर्म किया। तीन महीने की गर्भवती है। आखिर किस दिशा में जा रहा है, यह लोग कैसे हैं, पुलिस क्यों नहीं कार्रवाई कर रही है, इसे लिखा है आशा अंबेडकर जी ने। और मारवाड़ा जंक्शन थाने का यह मामला है, पोक्सो एक्ट में यह मामला दर्ज है। तो तमाम लोग क्यों नहीं साथ दे रहे हैं, ये समझना चाहिए। सिर्फ और सिर्फ दलित मामला इस उठा रहा है इस समय, और ज़्यादातर लोग अगर उठाते हैं तो गोल मरोड़ इस मामले को घुमाते रहते हैं। अब आपको बताते हैं कि पत्रकार गौरव पाल ने क्या लिखा है। बड़ी खबर है, हमें बारीकी से समझना चाहिए। मुजफ्फरनगर की कांड चर्चा मीडिया में क्यों नहीं हो रही है? नाबालिग लड़की दलित वर्ग से आती है, बिहार में भाजपा की सरकार है, आपको क्या लगता है? सोचिए, आप सोचिए थोड़ा सा कि इन्होंने लिखा सिर्फ दो ही पॉइंट, लेकिन इसमें बड़ी खबर है। मीडिया ऐसे खबरें क्यों नहीं दिखाती जो दलितों के साथ लोग अत्याचार करते हैं? और अगर हम टीवी अखबार वाले, हम मीडिया वाले, सोशल मीडिया वाले अगर दिखाएं तो उसको लोगों तक पहुंचाने की कोशिश नहीं करता है यूट्यूब, इम्प्रेशन उसका डाउन करता है। तो ये बड़ी खबर है, आप लोग तक अगर ऐसी खबर पहुंचे तो आप ज़रूर शेयर कीजिएगा, किसी की भी वीडियो क्यों ना हो। आपको बताते हैं तेजस्वी यादव ने इस पर क्या लिखा है, हमें समझिए, लेकिन आपको फिर बताएंगे कि तेजस्वी और नीतीश की कभी सरकार थी और आज नीतीश कुमार और एनडीए की सरकार बिहार में चल रही है। दरभंगा में तेरह वर्षीय नाबालिग के साथ गैंगरेप, पुलिस ने एफआईआर करने से चार दिन और फिर उसके बाद अल्ट्रासाउंड कराने में चार दिन लगाए। भाई बोलो प्राइवेट पार्ट में थी चोट और सूजन। फिर दूसरा लिखते हैं, मुजफ्फर में माँ बाप के सामने नाबालिग लड़की का अपहरण, सामूहिक दुष्कर्म करने के पश्चात हैवानों ने नाबालिग के ब्रेस्ट को और प्राइवेट पार्ट को काटा, बाद में हत्या का अर्धनंग शव को पोखर में फेंका। अब बताते हैं, मधुबनी में उन्नीस वर्षीय लड़की की घर में घुसकर कुल्हाड़ी से काटकर हत्या। वैशाली में सत्ताईस वर्षीय महिला की धारदार हथियार से गला रेत कर हत्या। बिहार में नीतीश कुमार की सरपरस्ती में सत्ता संरक्षित अपराधी और बलात्कारियों का मनोबल किस कदर बढ़ रहा है, यह उसकी दो तीन दिन की एक छोटी सी बानगी है। सोचिए, ये तीन चार दिन का मामला है, तीन चार दिन में कितने अपहरण, कितने लूट, कितने हत्या, कितने बलात्कार हो चुके हैं, आप कल्पना इस बात की नहीं कर सकते। ये तमाम दरिंदों को एक ही सज़ा होनी चाहिए, एक अलग संशोधन होना चाहिए। आप लोग भली भांति जानते हैं कि क्या होना चाहिए। स्वामी प्रसाद मौर्य ने एक बड़ी खबर लिखी है, क्या है आपको सुनाते हैं। माननीय उच्च न्यायालय ने उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में उत्तर प्रदेश भाजपा सरकार द्वारा आरक्षित पदों पर सामान्य वर्ग के लोगों के भर्ती घोटाले का संज्ञान लेते हुए तीन महीने के अंदर आरक्षण नियमावली का पालन करते हुए नई मेरिट लिस्ट बनाने का आदेश दिया। हम पहले से ही अट्ठारह हजार पिछड़े वर्ग व अनुसूचित जाति के आरक्षित पदों पर किए गए घोटाले का मुद्दा उठाते रहे हैं, इसीलिए माननीय उच्च न्यायालय के इस निर्णय का हम स्वागत करते हैं। विश्वास है कि आरक्षित वर्गों के पीड़ित अभ्यर्थियों को अब न्याय मिलेगा, अवश्य मिलेगा। तो ये सबसे बड़ी खबर है और आपको बता दें इसका समर्थन चंद्रशेखर ने भी किया है, तमाम लोगों ने इसका समर्थन किया है, स्वामी प्रसाद मौर्य भी इसका समर्थन कर रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी खबर आपको बताते हैं, रामजी गौतम के द्वारा आई है।
कल पीड़ित परिवार से मिलने मुजफ्फरपुर बिहार पूरी बिहार बसपा यूनिट रहूंगा और बच्ची को न्याय दिलाने के लिए वहां के अधिकारियों से भी मिलूंगा और उन वहशी दरिंदों को उनकी सही जगह जेल की सलाखों के पीछे पहुंचाएंगे। जब तलक न्याय नहीं मिलेगा संघर्ष जारी रहेगा। जय भीम, जय भारत। साथियों, कई दिन पहले बहुजन समाज पार्टी के लोग मुजफ्फरपुर पहुंच चुके थे और कई दिन पहले इस मामले को भी उठाया गया। बहुजन समाज पार्टी के जो बिहार के कार्यकर्ता हैं वो इस मामले को उठा रहे थे। मुजफ्फरपुर के आ, लिए रवाना हो रहे हैं रामजी गौतम। चंद्रशेखर की पूरी टीम पहुंच चुकी थी, वो भी पुलिस प्रशासन से बातचीत किया और वहां पर मौके वारदात पर पहुंची, पीड़ित परिवार से भी मिला। तो बहुजन समाज के तमाम लोग जो है कार्यरत हैं, जो दलित समाज से आते हैं वो खासकर ज़्यादा एक्टिव हैं। अब देखना ये है कि क्या बहुजन समाज में जो अपर कास्ट के लोग हैं वो क्या इस मामले को उठा रहे हैं, क्या पीड़ित परिवार के प्रति थाने में जा रहे हैं, पुलिस प्रशासन से बातचीत कर रहे हैं या नहीं। क्योंकि जो दरिंदा वहशी था वो यादव समाज से था और जो लोग लिख रहे हैं वो दरिंदे का नाम जाति नहीं लिख रहे हैं। इसे कह रहे हैं कि देश में आपत्ति और अराजकता फैलेगी। मैं कह रहा हूँ दरिंदे किसी जाति धर्म के नहीं होते, सभी जाति और सभी धर्मों में होते हैं, तो उनका नाम लेना गलत कैसे है? उनका आप नाम लीजिए, उनके जाति का भी नाम लीजिए और ऐसे लोगों के प्रति कठोर कार्रवाई भी होनी चाहिए। साथियों, मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के एक छोटी सी रिक्वेस्ट कर रहा हूं, प्लीज़ इस बात को आप गौर से सुनिएगा। साथियों, मैं आप लोगों से यह कहना चाहता हूं, बहुत ही नरम दिल से कहना चाह रहा हूं कि मैं इस समय थोड़ा आर्थिक तौर से गुजर रहा हूं। आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप एक रुपये से जितना भी आप लोग डोनेशन करना चाहें तो इस नंबर पर कर सकते हैं। प्लीज़ बुरा मत मानिएगा, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, विनती कर रहा हूं। मैं आपके पैसे के पाई पाई का हिसाब दूंगा कि मैंने पैसा आपका कहाँ इन्वेस्ट किया है। प्लीज़ आप लोग इस समय मेरी मदद कीजिएगा। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। जय भीम, नमो बुद्धाय।